नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे CTI electronic mechanic question paper 2020, ये मॉडल पेपर है जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। तो जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है वो लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, बता दें कि इस पर आपका सीटीआई का चल रहा है मॉडल पेपर, आप लोग देख लें एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसी एटम का एटॉमिक नंबर किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है? ऑप्शन है neutron, electron, proton, neutron plus proton. तो देखिए, किसी एटम का एटॉमिक नंबर जो रहता है यह आपको डिटरमाइन किया जाता है प्रोटॉनों से। तो यहाँ पे इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। प्रोटॉन के द्वारा एटॉमिक नंबर की गणना की जाती है, जिसके जितने प्रोटॉन होते हैं उसे उतना ही एटॉमिक नंबर दिया जाता है। तीन प्रोटॉन मतलब उसका तीन एटॉमिक नंबर होगा। दूसरा क्वेश्चन है, एक पैरेलल सर्किट सीरीज सर्किट से किस तरह अलग होता है? तो देखिए, जो एक पैरेलल सर्किट रहता है यह आपका सीरीज सर्किट से किस प्रकार भिन्न होता है कि करंट फ्लो के लिए एक से ज़्यादा रास्ते होते हैं। यहाँ पे इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि पैरेलल सर्किट में सभी कंपोनेंट एक दूसरे के पैरेलल में जुड़े होते हैं तो करंट फ्लो के लिए एक से ज़्यादा रास्ते मिल जाते हैं, जबकि सीरीज सर्किट में ऐसा नहीं होता है। तीसरा क्वेश्चन है, एक कैपेसिटर के लिए कौन सी इक्वेशन सही है जो कैपेसिटेंस और वोल्टेज मेन रिलेशन बनाती है? तो इसके लिए आपको पता हो कि इक्वल टू सी वी हम लोग पढ़े ही हैं। यही होता है कैपेसिटर के लिए जो इक्वेशन सही है, कैपेसिटेंस और वोल्टेज और मेन का जो मेन रिलेशन है वो आपका Q equal to C V होता है। क्यू आपका जहाँ पे आवेश है। चौथा क्वेश्चन है कि एक आइडियल कार्यकारी एम्पलीफायर में क्या खूबी होती है? देखिए, एक आइडियल कार्यकारी एम्पलीफायर में जो खूबी रहता है कि इनफाइनाइट बैंडविड्थ होता है। यहाँ पे इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, इनफाइनाइट बैंडविड्थ। यहाँ पे देखिए वही लिखा है कि इनफाइनाइट बैंडविड्थ एम्पलीफायर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है जो कि किसी पावर सिग्नल की स्ट्रेंथ या फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देता है। एक एम्पलीफायर को हर एक फ्रीक्वेंसी पर काम करने वाला होना चाहिए। पांचवा क्वेश्चन है, किसी परिपथ का रेजिस्टेंस बढ़ाते हैं तो करंट का क्या होगा यदि आर कांस्टेंट रहे तो? तो देखिए, इसका सिंपल सब है कि यदि आपका परिपथ रेजिस्टेंस बढ़ाते हैं तो जो करंट रेजिस्टेंस मतलब आपका प्रतिरोध है, प्रतिरोध अगर बढ़ाएंगे तो हमारा क्या होगा, धारा कम बहेगी। यहाँ पे इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगर आप रेजिस्टेंस बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध यानी कि प्रतिरोध बढ़ेगा, प्रतिरोध है वही बढ़ेगा, तो मतलब आपका धारा घट जाएगा।
छठा क्वेश्चन है, एक बैटरी की कैपेसिटी किसमें मापी जाती है? तो देखिए जो बैटरी की क्षमता होती है आपका एम्पियर आवर में मापा जाता है। यहाँ पे इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि बैटरी की जो क्षमता रहता है आपका एम्पियर आवर यानी कि एम्पियर घंटा में मापा जाता है। सातवां क्वेश्चन है कि ये जीरो लेवल डिटेक्टर होता है, तो एक जीरो लेवल जो डिटेक्टर होता है यह आपका क्या होता है कि कंपैरेटर जिसका ट्रिप पॉइंट जीरो होता है। तो यहाँ पे इसका बी आंसर सही हो जाएगा कि जीरो लेवल प्रोटेक्टर एक कंपैरेटर होता है जिसका रेफरेंस लेवल जीरो पर सेट करके रखते हैं और इसका प्रयोग एसी सिग्नल की जीरो क्रॉसिंग में किया जाता है। वोल्टेज एसी सर्किट क्या है? तो देखिए जो वोल्ट वोल्ट मीटर एसी सर्किट क्या रहता है आपका आरएमएस यानी कि रूट मीन स्क्वायर एक आपको वोल्ट मीटर आरएमएस दर्शाता है एसी सर्किट पर तथा डीसी मीटर एवरेज दर्शाता है। तो एसी सर्किट पर क्या रहता है आपका रूट मीन स्क्वायर, डीसी जो रहता है आपका मीटर एवरेज दिखाता है। नौवां क्वेश्चन है कि आईसी अपान आई का करंट रेशियो कम से एक से कम है तो यह क्या कहलाता है? देखिए अगर यह आपका क्या कहलाएगा, अल्फा कहलाता है। यह आपका आईसी अपन आई का करंट रेशियो अगर एक से कम है तो यह आपका अल्फा कहलाता है। यह रेशियो होता है कलेक्टर करंट तथा इमीटर करंट, यानी कि कलेक्टर करंट तथा इमीटर करंट का जो रेशियो होता है आपका अल्फा कहलाता है अगर एक से कम है इमीटर करंट से, और यह अल्फा कहलाता है या करंट गेन। दस नंबर क्वेश्चन है कि सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला सेमीकंडक्टर क्या है? तो देखिए सबसे ज़्यादा जो सेमीकंडक्टर यूज किया जाता है वह आपका रहता है सिलिकॉन, जो कि आपको पता होगा चिप बनाया जाता है इसी का। यहाँ पे इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि कॉपर की प्रतिरोधकता कितनी होती है? तो देखिए जो कार्बन कॉपर की प्रतिरोधकता होती है यह आपका सोलह दशमलव सात रहता है। दस सॉरी सॉरी यहाँ पे दस दशमलव सात रहेगा। कॉपर की प्रतिरोधकता दस दशमलव सात होती है। इसे सी यू से दर्शाया जाता है। इसके तार चट्टा बनाई जाती हैं। इसकी ऊष्मा और विद्युत चालकता बहुत होती है। सेमीकंडक्टर किस तरह की बॉन्डिंग से बना होता है? देखिए जो सेमीकंडक्टर की बॉन्डिंग रहता है यह आपका कोवैलेंट बॉन्ड से बनाया जाता है। तो यहाँ पे इसका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। सेमीकंडक्टर में कोवैलेंट बॉन्ड होता है। इस तरह का बॉन्ड इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से बनता है। दो मेटल एक दूसरे के इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं। इंसुलेटर में आयनिक बॉन्ड होता है। एक क्रिस्टल डायोड में कितने पीएन जंक्शन होता है? तो देखिए एक क्रिस्टल डायोड में आपके पीएन जंक्शन जितने होते हैं वो आपका रहता है एक, एक, क्योंकि आपका यही तो रहता है, ये आपका पी टाइप रहता है, ये आपका एन टाइप रहता है, बीच में यही तो एक जंक्शन है, तो यही आपका एक जंक्शन होता है।
चौदह नंबर क्वेश्चन है, एक ट्रांजिस्टर में कितने पी एन जंक्शन होते हैं? देखिए ट्रांजिस्टर की बात कर रहा है तो देखिए ट्रांजिस्टर में आपका क्या होगा, तीन रहेगा। या पी एन पी लीजिए या एन पी एन, तो पी एन पी लीजिए या एन पी एन, तो हम पी एन पी ले लेते हैं। यहाँ पे देखिए आपका एक जंक्शन यहाँ, एक जंक्शन यहाँ आपको हो गया ना, यहीं एक जंक्शन यहाँ पे, एक जंक्शन यहाँ पे, तो ये आपके दो जंक्शन हो गए। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो ट्रांजिस्टर में आपके दो पी एन जंक्शन होते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांजिस्टर का बेस कितना डोपेड होता है? तो ट्रांजिस्टर का जो बेस होता है यह आपका जो रहता है हल्का डोपेड होता है। ट्रांजिस्टर का बेस हल्का डोपेड होता है, इसमें कम अशुद्धियाँ होनी चाहिए ताकि रिकॉम्बिनेशन ऑफ चार्ज ना होने पाए जो इमीटर से आता है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, सर्किट में ट्रांजिस्टर की बायसिंग क्यों की जाती है? तो देखिए सर्किट में ट्रांजिस्टर की जो बायसिंग की जाती है आपका डीसी करंट के लिए किया जाता है। तो डीसी करंट के लिए बायसिंग एक प्रक्रिया है जिसमें डीसी करंट प्राप्त किया जाता है। एक क्राइटेरिया एक सर्टेन डीसी वोल्टेज पर by setting operating point. Galvanometer जब हाई रेजिस्टेंस के सीरीज में होता है तो क्या होता है? तो देखिए जब गैल्वेनोमीटर जो हाई रेजिस्टेंस के सीरीज में होता है तो क्या कहता है, वाट मीटर आता है। तो volt meter high resistance series में होता है तो इसे कॉम्बिनेशन को वाट मीटर कहते हैं। वाट मीटर का प्रयोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ज्ञात करने में किया जाता है। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि एक आइडियल वोल्टेज सोर्स क्या होता है? तो देखिए जो एक आइडियल वोल्टेज सोर्स होता है यह आपका जीरो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है। यहाँ पे इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा कि आइडियल वोल्टेज सोर्स में आपका इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो होता है ताकि उसमें वोल्टेज या करंट आसानी से प्रवाहित हो सके। एक पी टाइप सेमीकंडक्टर में क्या होता है? तो पी टाइप सेमीकंडक्टर में आपका रहेगा आपका होल रहेगा आपका पॉजिटिव एंड जो निगेटिव रहेगा आपका आयन निगेटिव रहेंगे। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर में होल आपके मुख्य होते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन है, एक डायोड में रिवर्स करंट कितना होता है? तो एक डायोड में जो रिवर्स करंट होता है यह आपका वेरी स्मॉल होता है। तो डायोड में आपका रिवर्स करंट वेरी स्मॉल होता है, इसे हम लोग रिवर्स सेचुरेशन करंट भी कहते हैं। यह आपका डायोड में से उल्टा बहता है या कैथोड से एनोड की तरफ बहता है। किसको प्राकृतिक मैग्नेट कहा जाता है? प्राकृतिक मैग्नेट कहा जाता है तो इसे हम बोलते हैं लोड स्टोन को हम लोग प्राकृतिक मैग्नेट यानी कि प्राकृतिक चुंबक कहते हैं लोड स्टोन को। बाकी स्टील, मैग्नीशियम और सॉफ्टवेयर है आपका आर्टिफिशियली है।
बाईस नंबर क्वेश्चन है कि मटेरियल का कौन सा गुण उसमें मैग्नेटिक फ्लक्स बनने का विरोध करता है? तो रहता है आपका रिलक्टेंस, ऐसा पदार्थ ऐसा होता है गुण जो मैग्नेटिक फ्लक्स बनने का विरोध करता है। तेईस नंबर क्वेश्चन कि म्यूचुअल इंडक्शन किस पर निर्भर करता है? तो देखिए जो म्यूचुअल इंडक्शन रहता है ये आपका करंट चेंज पर निर्भर करता है। यहाँ पे इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि करंट चेंज पर निर्भर करता है, क्योंकि जब एक कंडक्टर में करंट चार्ज होता है तो दूसरे कंडक्टर में आपका ईएमएफ होता है फैराडे के नियम के अनुसार। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, एक ट्रांजिस्टर में कौन सा डिजिटल लॉजिक गेट बनाया जा सकता है? तो एक ट्रांजिस्टर में जो डिजिटल लॉजिक गेट बनाया जा सकता है वह आपका नॉट गेट रहता है। यहाँ पे इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, नॉट गेट. पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि एक एंटीरियो में क्या होना चाहिए, एक एंटीना में क्या होना चाहिए? तो देखिए जो एक एंटीना होता है तो एक एंटीना में आपका कम एस डब्ल्यू आर होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे एस डब्ल्यू आर मतलब होता है स्टैंडिंग वेव रेशियो होता है। एक एंटीना में यह कम या नहीं ज़्यादा होना चाहिए, ना कम होना चाहिए और ना ही ज़्यादा होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि लोड्स की इम्पीडेंस मैचिंग करना जब तक ट्रांसमिशन या वेव क्वाइट की बात आती है। सैटेलाइट संचार की अपलिंक फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? तो सैटेलाइट संचार की अप जो लिंक रहती है आपका सिक्स गीगा हर्ट्ज होता है। यहाँ पे इसका बी आंसर करेक्ट है, सिक्स गीगा हर्ट्ज। यहाँ पे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि basic colour of colour TV, तो basic colour of colour TV क्या होता है? आपका रेड, ग्रीन और ऑरेंज होता है। यहाँ पे इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि रेड, ग्रीन, ब्लू और द मेन कलर होते हैं, ऑरेंज मेन कलर होते हैं। यहाँ पे बेसिक कलर ऑफ टीवी लाल, हरा और नीला होता है। यहाँ पे बी आंसर करेक्ट हो जाएगा आपका कि रेड, ग्रीन और ब्लू आपके मेन कलर होते हैं कलर टीवी में, तथा येलो मैग्नेट तथा और कलर टीवी के सेकेंडरी कलर होते हैं। पेन ड्राइव क्या है? तो देखिए जो पेन ड्राइव होता है ये आपका इनपुट पेरिफेरल और आउटपुट पेरिफेरल होता है। तो यहाँ पे इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, both A and B. Pen drive input और आउटपुट पेरिफेरल डिवाइस है, इससे हम कंप्यूटर को इनपुट भी दे सकते हैं और आउटपुट भी दे सकते हैं। पेन ड्राइव से हम कंप्यूटर को डाटा फीड कर सकते हैं तथा डाटा दे भी सकते हैं। अल्टरनेटिव क्वांटिटी और समय के बीच के ग्राफ को क्या कहते हैं? तो अल्टरनेटिव क्वांटिटी और समय के बीच के ग्राफ को हम लोग बोलते हैं वेव फॉर्म। यहाँ पे इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, वेव फॉर्म।
तीस नंबर क्वेश्चन है, एक कैपेसिटर में चार्ज कहाँ स्टोर रहता है? तो देखिए कैपेसिटर में जो चार्ज रहता है स्टोर, ये आपका प्लेट्स में रहता है। यहाँ पे इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। कैपेसिटर में चार्ज जो रहता है आपका प्लेट्स में स्टोर रहता है। इसमें चार्ज प्लेट में स्टोर रहता है। कैपेसिटर दो पैरेलल कंडक्टिव प्लेट से बना होता है जो आपस में टच नहीं करता है। इनके बीच में डाई इलेक्ट्रिक इंसुलेटिंग मटेरियल होता है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, किस पदार्थ में डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ सबसे कम होता है? तो देखिए जो पेपर रहता है इसका डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कम होता है, जिसके द्वारा किसी इंसुलेटर की इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को मापा जाता है। अगर इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है तो इंसुलेटर उतना ही पावरफुल होता है और इसका उल्टा भी। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि सेमीकंडक्टर प्योरेस्ट फॉर्म में क्या कहलाता है? तो देखिए जो सेमीकंडक्टर रहता है ये आपका प्योरेस्ट फॉर्म में इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहलाता है। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर होता है जो डोपेड नहीं होता है, इसमें अशुद्धियाँ नहीं होती हैं, इसमें होल बनते हैं जब गर्मी के द्वारा इलेक्ट्रॉन अपनी जगह छोड़ देते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, एक एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कैसा होता है? तो एक एक्सट्रिंसिक जो सेमीकंडक्टर होता है आपका डोपेड सेमीकंडक्टर होता है। इसमें अशुद्धियाँ मिलाई जाती हैं जिससे पेयरिंग करके होल बनाए जाते हैं, इन्हें एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं। चौंतीस नंबर क्वेश्चन, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर होल क्या कहलाते हैं? देखिए जो एन टाइप सेमीकंडक्टर होते हैं ये आपके माइनॉरिटी कैरियर कहलाते हैं, माइनॉरिटी कैरियर कहलाते हैं। तो एन टाइप सेमीकंडक्टर बनाए जब इसे पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी मिलाई जाती है, जैसे फास्फोरस, सिरेमिक, आपका एंटीमोनी, बिस्मथ, इसमें होल्स होते हैं, माइनॉरिटी कैरी कैरियर तथा फ्री इलेक्ट्रॉन मेजोरिटी कैरियर होते हैं। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, ए हाफ वेव सिग्नल का पीरियड क्या होता है? तो एक हाफ वेव सिग्नल का जो पीरियड होता है ये आपका सोलह दशमलव सात एम एस होता है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि एलईडी में किस सेमीकंडक्टर से बनाई जाती है? देखिए जो एलईडी रहता है ये आपका गैलियम आर्सेनाइड से बनाया जाता है, आर्सेनाइड। तो एलईडी गैलियम आर्सेनाइड से बनाई जाती है। एलईडी को लाइट इमिटेड डायोड भी कहते हैं। एलईडी आजकल हर जगह उपयोग की जाती है, जैसे लाइट और टीवी एस में। सैंतीस नंबर क्वेश्चन, एक वैक्यूम क्लीनर में कौन सी मोटर लगी होती है? तो दो वैक्यूम क्लीनर जो लगाया जाता है जिस मोटर में, वह आपका रहता है सीरीज मोटर। यहाँ पे इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि वैक्यूम क्लीनर में सीरीज मोटर का प्रयोग किया जाता है। इसमें एक एयर पंप होता है जो वैक्यूम बनाता है और एक सरफेस की गंदगी को खींचकर साफ भी करता है। शंट किससे बनी होती है? तो जो शंट जो रहता है आपका मैंगोरिन का बनाया जाता है।
शंट एक युक्ति जो इलेक्ट्रिक करंट को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुंचाने के लिए लो रेजिस्टेंस पाथ बनाती है, आपका मैंगोनी मैंगोनिन से बनाई जाती है। तो मैंगोनिन आपको याद रखना है, मैंगोनिन से बनाया जाता है। एस सी आर में कंट्रोल एलिमेंट कौन कौन से होते हैं? तो एस सी आर में जो कंट्रोल एलिमेंट होते हैं यह आपके गेट होता है। यहाँ पे इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। एस सी आर मतलब होता है सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर। इसमें आपके तीन टर्मिनल होते हैं। आपका होता है कौन, इसके बाद है आपका कि एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं, तो आपके आठ बिट होते हैं, याद रखिएगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित का उपयोग एक लैडर आरेख पर एक आउटपुट डिवाइस के रूप में किया जाता है। तो एक लैडर आरेख एक आउटपुट डिवाइस के रूप में जो किया जाता है आपका रिले रहता है। यहाँ पे इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि रिले का उपयोग एक लैडर आरेख पर एक आउटपुट डिवाइस के रूप में भी किया जाता है। लैडर आरेख प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर में सॉफ्टवेयर डेवलप के लिए किया जाता है। ध्रुवण चुंबकीय क्षेत्र किस मोटर में उत्पन्न होता है? तो ध्रुवण चुंबकीय ध्रुवण चुंबकीय क्षेत्र जिस मोटर में उत्पन्न होता है वह आपका रहता है थ्री फेज इंडक्शन मोटर में। थ्री फेज इंडक्शन मोटर में सेल्फ स्टार्टर मोटर भी होता है। इसमें थ्री फेज वाइंडिंग को इस तरह से संयोजित करते हैं, जैसे एसी सप्लाई दी जाती है इसमें रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है, इससे इलेक्ट्रिकल वाइंडिंग डेवलप होती है, इससे एंगल 120 डिग्री से होता है। पिक्चर ट्यूब का गामा प्रभाव होता है, तो पिक्चर ट्यूब का जो गामा प्रभाव होता है आपका कॉन्ट्रास्ट होता है। गामा प्रभाव कॉन्ट्रास्ट से दर्शाया जाता है पिक्चर कितनी डार्क है और हाई इमेज वाली होगी कि हमें कितनी क्लियर और लाइव इमेज देखने को मिलेगी। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि लकड़ी में नमी को मापने का सबसे उपयुक्त तरीका क्या है? लकड़ी में नमी मापने का जो सबसे उपयुक्त तरीका होता है आपका इलेक्ट्रिकल कैपेसिटिव रहता है यहाँ पे। तो लकड़ी की नमी को मापने के लिए इलेक्ट्रो कैपेसिटिव का प्रयोग किया जाता है। इसमें आर एच सेंसर्स का प्रयोग किया जाता है जिसको लकड़ी के होल्स में लगाया जाता है और मॉइस्चर लकड़ी की डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज बदल जाती है जिससे कैपेसिटिव मेजरमेंट का प्रयोग होता है। सेकेंडरी स्टोरेज मेमोरी टाइप है, तो सेकेंडरी स्टोरेज मेमोरी जो टाइप होता है आपका नॉन वोलेटाइल मेमोरी होता है। यहाँ पे इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि वो सोल्डरिंग में फिलर मेटल का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? तो देखिए जो सोल्डरिंग रहता है यह आपका पीबी और एसएन से मिलकर बनाया जाता है और इसमें जो फिलर मेटल रहता है इसका जो मेल्टिंग पॉइंट रहता है यह आपका 420 डिग्री सेल्सियस से अधिक होना चाहिए।
सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, एक डिजिटल सिस्टम में बेसिक स्टोरेज तत्व होता है। तो देखिए डिजिटल सिस्टम में बेसिक स्टोरेज जो तत्व होता है ये आपका फ्लिप फ्लॉप होता है। एक ट्रैक किस प्रकार का स्विच है? तो देखिए एक जो ट्रैक होता है यह आपका बाई डायरेक्शनल स्विच होता है। ट्रैक आपका बाई डायरेक्शनल स्विच होता है। ये एक तीन टर्मिनल इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है। इसका नाम बाई डायरेक्शनल ट्रायोड थायरिस्टर भी है। यह करंट को दोनों डायरेक्शन में कंट्रोल करता है। इसका प्रयोग लाइट ड्रेमर में किया जाता है। पचास नंबर क्वेश्चन है, एक यूजेटी में कितने पीएन जंक्शन होते हैं? तो देखिए एक यूजेटी में आपके एक पीएन जंक्शन होता है। तो यूजेटी को यूनि जंक्शन ट्रांजिस्टर होता है। यह एक इलेक्ट्रॉनिक सेमीकंडक्टर जिसमें केवल एक पीएच जंक्शन होता है, पीएन जंक्शन होता है और यह एक इलेक्ट्रॉनिकल कंट्रोलर स्विच की तरह काम करता है। How many PN junction in UJT? UJT में आपके कितने पीएन जंक्शन होते हैं? तो वन पीएन जंक्शन, ये क्वेश्चन हो ही चुका है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.